सबकी अक्सर यही शिकायत रहती है कि जब भी साबूदाना की खिचड़ी बनाते हैं तो बहुत ही वो स्टिकी बनती है, खिली खिली नहीं बनती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ sabudana khichdi की रेसिपी। ये तरीके से अगर आप खिचड़ी बनाते हैं तो आपकी जो खिचड़ी है वो बहुत ही खिली खिली बनेगी, एक एक साबूदाना आप गिन पाए उस तरह से बनके तैयार होगी।
हेलो दोस्तों, मैं हूं हेतल और kitchen kraft recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
sabudana khichdi बनाने के लिए आप कोई भी कप कटोरी का मेजरमेंट ले सकते हैं। आपको जितनी भी क्वांटिटी में बनानी है उतने साबूदाना ले लीजिए। अक्सर सब लोग क्या गलती करते हैं कि उसे ठीक तरह से भिगोते नहीं है, तो जितने भी आप साबूदाना ले उससे ऊपर थोड़ा सा ही पानी रहने दे और उसे कम से कम 7 से 8 घंटे के लिए भिगोकर छोड़ दे। तो मैंने ये साबूदाना को पूरी रात भर भिगो के रख दिया था। तो आप देख सकते हैं कि हमारे जो साबूदाना है वो कितने अच्छी तरह से फूल गए हैं और एक एक साबूदाना खिला खिला है। कच्ची मूंगफली हमें चाहिए 1 से 1.5 टेबलस्पून के करीब, और यहाँ पर मैंने आधा कप भुनी हुई मूंगफली ली है जिसके छिलके मैंने निकाल दिए हैं। साथ में हमें चाहिए एक आलू मीडियम साइज का कच्चा, अदरक, हरी मिर्ची और करी पत्ता। अदरक और मिर्ची की हमें पेस्ट तैयार कर लेनी है, मिक्सर जार में हम उसे ग्राइंड कर लेंगे। और साथ में जो भुनी हुई मूंगफली है उसको इस तरह से मिक्सर में पल्स मोड पे चलाकर दरदरा सा इसका एक चूरा तैयार कर लेंगे। तो अभी हमारी सारी चीज़ें तैयार है, साबूदाना भीगकर तैयार हो चुके हैं। आलू को मैंने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। अदरक और हरी मिर्ची के मैंने पेस्ट तैयार कर ली है। तो अब हमने जो साबूदाना भिगो कर रखे थे उसके अंदर हमने जो मूंगफली का दरदरा चूरा तैयार किया है वो उसके अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से हमारे जो साबूदाना है वो एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। लेकिन ध्यान रहे कि आपको इस तरह से मूंगफली को दरदरा ही कूटना है, ज़्यादा नहीं करना है, महीन पाउडर जैसा बिल्कुल भी नहीं बनाना है। तो मिक्सर को आप पल्स मोड पे या फिर चालू बंद करते हुए ग्राइंड करेंगे तो इस तरह से आपकी मूंगफली ग्राइंड हो जाएगी। अब हम एक भारी तलिए वाली कढ़ाई या फिर नॉन स्टिक लेंगे। तो यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक लिया है और उसके अंदर 2 चम्मच तेल डालेंगे, 1 चम्मच उसके अंदर जीरा डालेंगे। जीरा जब चटकने लगे तब उसके अंदर हम जो कच्ची मूंगफली हमने ली थी वो डाल देंगे। कच्ची मूंगफली को आप जब तड़के के अंदर डालकर उसको हल्का सा फ्राई करेंगे तो उसका क्रंच बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसके लिए हमें कच्ची मूंगफली चाहिए। अगर आप चाहे तो ये खिचड़ी को घी में भी बना सकते हैं। कई लोग उपवास में तेल का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप घी से भी बना सकते हैं। तो मूंगफली को हम तेल के अंदर हल्का सा सौते होने देते हैं। तो तकरीबन 1 से 1.5 मिनट में हमारी जो मूंगफली है वो अच्छी तरह से सौते हो जाएंगी।
कच्ची नहीं रहनी चाहिए, बस इतना आपको ख्याल रखना है। अब इसके अंदर करी पत्ता और अदरक और मिर्ची की पेस्ट डालेंगे। मैं यहाँ पर लाल मिर्च का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ, आप चाहे तो थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। जो आलू थे वो डाल देंगे। आप चाहे तो उबला हुआ आलू भी ले सकते हैं, लेकिन अगर कच्चा आलू इस तरह से तेल के अंदर आप कुक करके ये खिचड़ी बनाएंगे तो आलू का स्वाद ही बढ़िया आएगा। और आप पूरा दिन भर ये खिचड़ी अगर बच्चों को लंच बॉक्स में या फिर ऑफिस के टिफिन बॉक्स में देना चाहे तो दे सकते हैं, आलू खराब बिल्कुल नहीं होंगे। अब नमक डाल देंगे। तो नमक यहाँ पर मैंने सिर्फ आलू के जितना ही डाला है, बाकी का नमक हम बाद में डालेंगे। मिक्स कर लेंगे इसे और फिर ढक्कन लगाकर इसे 3 से 4 मिनट के लिए पकने देते हैं। बीच में आप इसे एक से 1.5 मिनट के बाद चलाना ना भूलें। तो अभी हमारे जो आलू है वो अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं, तेल में ही अच्छी तरह से सौते हो चुके हैं और ये थोड़े से क्रिस्पी भी है, तो ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अगर आपको इतने क्रिस्पी पसंद नहीं है तो आप 2 से 3 मिनट के बाद जब आलू आपके कुक हो जाए तब आगे की प्रोसेस करें। अब इसके अंदर हम डालेंगे जो हमारे साबूदाना थे वो। गैस की फ्लेम को हमें स्लो रखना है। अब देखिए कि साबूदाना हमारा एक एक कितना खिला खिला है और कितना बढ़िया तरीके से ये फूल चुका है। लोग अक्सर क्या गलती करते हैं कि इसमें पानी ज़्यादा डाल देते हैं, कम समय के लिए इसे भिगोते हैं तो साबूदाना अच्छी तरह से भीग कर फूलते नहीं है। नमक अभी मैंने मिला दिया है साबूदाना के जितना, मिक्स कर लेंगे और फिर इसे ढक्कन लगाकर पकने देंगे। अगर आपने साबूदाना 7 से 8 घंटे के लिए भिगाया है और पानी भी मैंने जितना बताया उस मात्रा में ही डाला है, न कम न ज़्यादा, तो आपकी खिचड़ी 100% बहुत ही खिली खिली बनेगी। तो अभी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम कवर कर देते हैं और रहने देंगे। 5 से 6 मिनट में खिचड़ी बनके तैयार हो जाएंगी, लेकिन हर 1 से 1.5 मिनट के बाद आपको बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि हमारे जो साबूदाना है वो बिल्कुल भी तले में चिपके नहीं। वैसे नॉनस्टिक और भारी तली वाली कढ़ाई होती है तो नहीं चिपकता है, लेकिन प्रिकॉशन के तौर पर हमें 1 से 1.5 मिनट के बाद इसे चलाना है। जो साबूदाना कुक हो जाएगा उसका कलर हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, तो आपको देखकर ही पता चल जाएगा कि आपका जो साबूदाना है अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अभी इसमें थोड़े से साबूदाना बाकी है तो मिक्स करेंगे और उसे 1 से 1.5 मिनट के लिए हम और रहने देते हैं। तो इस तरह से अगर आप खिचड़ी बनाएंगे तो आपकी खिचड़ी बहुत ही बढ़िया खिली खिली बनेगी, साबूदाना बिल्कुल भी स्टिकी नहीं बनेगा। अभी 5 ही मिनट हुए हैं और हमारी खिचड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। देखकर ही आपको पता चल जाएगा कि सारे जो साबूदाना है वो बहुत ही अच्छी तरह से ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर हम डालने वाले हैं चीनी और नींबू का रस। अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये जो खिचड़ी है इसमें थोड़ा सा खट्टा और मीठा टेस्ट रहता है तो स्वाद में बढ़िया लगती है। तो यहाँ पर मैंने आधा नींबू डाला है, आपके पास नींबू नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे। चीनी डालने के बाद फिर से इसे हम आधे से 1 मिनट के लिए रहने देंगे ताकि चीनी का जो भी पानी है वो खत्म हो जाए और अच्छी तरह से वो मिक्स भी हो जाए।
ये खिचड़ी अगर आप बच्चों को लंच बॉक्स में देते हैं या फिर ऑफिस के टिफिन बॉक्स में देते हैं तो पूरे दिन भर तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, क्योंकि हमने इसमें कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है। अगर आप उबला हुआ आलू लेते हैं तो कई बार गर्मियों के मौसम में उबला हुआ आलू है जल्दी से ख़राब हो जाता है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। तो गर्मा गर्म हमारी sabudana khichdi है उसे हम प्लेट में निकाल देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे जो साबूदाना है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से फूले हैं और एक एक साबूदाना आप गिन सके इतने खिले खिले बने हैं। तो एक बार तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए दोस्तों मेरे चैनल kitchen kraft recipe को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।